Good evening everyone, welcome to the Class24। स्वागत है आप सभी का इस सेकंड स्टैटिक जीके के सेशन में और थर्टी फर्स्ट सेशन में जो कि हम इस टाइटल के अंदर करते हैं। This is your GK and current affairs show, right. इस सेगमेंट के अंदर हमने 29 क्लासेस जो ऑलरेडी कवर कर ली हैं वो current affairs की हैं और आपकी आगे के जितने भी सेशन होने वाले हैं वो स्टैटिक जीके के होने वाले हैं, जिसमें हम सबसे पहले आर्ट एंड कल्चर कवर कर रहे हैं। ये क्लास आपके भारत के किसी भी एग्जाम को कवर करेगी यहाँ पे, तो ये वाला पार्ट जो है वो यहाँ पे याद रखिए। और मोर ओवर यहाँ पे जितने भी आपके ये सेगमेंट अब आगे होने वाले हैं वो आपके एग्जाम जो आगे आने वाले हैं अगले छह महीनों के अंदर उनको फोकस किया जा रहा है। सितंबर तक का current affairs ऑलरेडी अपडेटेड है 29 वीडियोस के अंदर। अक्टूबर का जो current affairs होगा वो मंथली करना शुरू कर देंगे, यानी कि हम हर महीने के आखिरी में अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में भी ये पूरा पार्ट कवर कर लेंगे, ठीक है। आज का जो सेशन है वो buddhism पे होने वाला है, अगला सेशन आपका जैनिज्म पे है। देखिए buddhism की अगर हम बात करें तो भारत वैसे तो एक सेक्युलर नेशन कहा जाता है और आज से नहीं, भारत बहुत पुराना इतिहास रहा है कि भारत के अंदर कई सारे धर्म एक साथ एग्जिस्ट कर रहे थे। देखिए धर्म से बड़ी शायद कोई जाति नहीं होती है और ना धर्म से बड़ी इंसानियत होती है। आपने कई बार ये बात सुनी होगी कि इंसानियत सबसे बड़ी होती है, टू बीइंग अ ह्यूमन ये सबसे बड़ा धर्म होना चाहिए अपना। लेकिन डिस्पाइट ऑफ ये सेइंग या बहुत सारे लोगों के द्वारा बहुत कुछ कहा जाता है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस कुछ कहती हैं, लेकिन उसके बाद भी याद रखिए कि धर्म से बड़ी कोई भी चीज़ नहीं होती। धर्म के नाम पे लोग कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं, जैसे इसराइल पैलेस्टीन की सिचुएशन है या फिर भारत पाकिस्तान की सिचुएशन है, या फिर उसके अलावा आप कहीं पे भी देखेंगे तो धर्म के नाम पे बंटवारे, धर्म के नाम पे लड़ाइयाँ, धर्म के नाम पे ईगोइज्म और धर्म के नाम पे कुछ भी हो सकता है। लेकिन भारत एक ऐसा देश है जहां पे सारे धर्मों को बराबर सम्मान दिया जाता है और उनकी एग्जिस्टेंस को मिटाने की कोशिश नहीं की जाती है। सबसे पहले इस पूरे सेशन के अंदर आपको समझ आना चाहिए कि एग्जैक्टली buddhism जो है वो कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है। जब हम सिखिज्म की बात करते हैं, जब हम बोलते हैं कि सिखिज्म जो है वो गुरु नानक देव जी के द्वारा शुरू किया गया था, तो अपने को ये भी समझना पड़ेगा कि सिखिज्म की शुरुआत गुरु नानक देव जी के द्वारा हिंदुओं से ही की गई थी। किससे की गई थी? हिंदुइज्म से ही उन्होंने स्टार्ट किया था। हिंदुओं में से ही जो ऐसे वीर लड़ाकू थे जो मुसलमानों के या इस्लाम, ऐसे इस्लाम लोगों के खिलाफ जो कि भारत में एक एक अराजकता फैलाने की, असंतोष फैलाने की कोशिश कर रहे थे, उनको लेके ये अफगानी या तुर्की जो आ रहे थे भारत में इन्वेजन के लिए, उनको मिटाने के लिए, उनको खत्म करने के लिए बनाई गई थी। तो सिखिज्म जो धर्म है वो भी हिंदुइज्म से ही जनरेट हुआ है, यानी कि Sikhism is actually origination of Hinduism. उसी तरीके से याद रखिए कि जब हम buddhism की बात करते हैं या जब हम जैनिज्म की बात करते हैं तो buddhism और जैनिज्म भी हिंदुइज्म में से ही निकली हुई एक ब्रांच है, एक शाखा है। हिंदू buddhism क्या है? buddhism एक ऐसी चीज जहां पे महात्मा बुद्ध जी के द्वारा बुद्ध जी के द्वारा एक उपदेश दिया जाता है या एक टीचिंग दी जाती है, और ये उन्होंने तब किया जब उनको स्पिरिचुअल कनेक्शन हो गया भगवान जी के साथ। कोई भी धर्म का स्थापना तभी होता है जब उसका हेड जो होता है या उसका जो जो उसका जो वो पर्सन होता है जिसको जिसको आप मान रहे हो या जिसको आप सबसे ऊपर रखते हो, वही पर्सन जो है ना उसकी उसकी थियोरेटिकल पावर, उसकी जो स्पिरिचुअल कनेक्शंस है ना, उसके बेसिस पे कोई धर्म बनाया जाता है। और buddhism जो बना था वो तभी बना जब महात्मा बुद्ध जी के द्वारा हिंदुइज्म से निकल के कुछ अलग टीचिंग्स दी गई। तो ये भी शाक्य क्लेन को बिलोंग करते थे जो कि हिंदुइज्म में ही आता है, राइट। उसके बाद इन्होंने अपने आप से दुख, दुख और संसार की जो चीजें हैं उनको देख के अपने आप जाके कुछ स्पिरिचुअल कनेक्शंस बनाए भगवान के साथ, और यही स्पिरिचुअल कनेक्शंस को उन्होंने टीचिंग में कन्वर्ट किया और अपनी जिंदगी भर एक एक ऐसा धर्म देने की कोशिश की जो धर्म सिर्फ और सिर्फ दूसरों की सहायता मदद करना चाहता है। लेकिन हाँ, उसके बाद भी कुछ उसके इंपॉर्टेंट फीचर्स रहेंगे। तो आज के सेशन में हम उन्हीं इंपॉर्टेंट फीचर्स को समझने वाले हैं। Buddhism एज अ रिलीजियन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन buddhism जो है ना ये आपका रिप्रेजेंट भी करता है यहाँ पे क्या, हिंदू या भारत देश के एक इम्पॉर्टेंट सेक्ट या फिर एक इम्पॉर्टेंट कम्युनिटी को बिलोंग करता है। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से आ रहे होते हैं। सो, आज का सेशन buddhism और उसके Councils और उसके इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स को लेके है यहाँ पे। तो आपका आ, आ, जो जीडी की क्लासेस हैं वो आपकी शुभम सर की और उमेश सर की चल रही हैं, साथ में मेरी क्लासेस आपको यहाँ पे सात बजे सेशन देखने को मिल रहे हैं। और उसके अलावा आप जीडी का जो टेस्ट सीरीज है ना, टेस्ट सीरीज जो है वो आप यहाँ पे ध्यान रखिए, हम जीडी का टेस्ट सीरीज भी अपडेट कर रखे हैं जिसमें हंड्रेड नाइनटी नाइन, ठीक है, वन नाइनटी नाइन में आपको हंड्रेड मॉक टेस्ट मिल जाएंगे जो आपकी तैयारी को बहुत ज्यादा शार्प भी कर सकते हैं। साथ में आप साइंस की क्लासेस मेरी ज्वाइन कर सकते हो। साइंस की थ्योरी क्लास इसी Class24 एप्लीकेशन पे चल रही है, जहाँ पे हम फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी कंप्लीट करेंगे, ई बुक्स आपको प्रोवाइड करेंगे उसकी। और आप जाके यहाँ पे Class24 पे ये जो चैनल है इसको Class24 की जो एप्लीकेशन है, वेबसाइट है, <coughs> उसको सर्च कर सकते हो। और एप्लीकेशन के रेलवे वाले पार्ट में प्रिपरेशन वाले सेगमेंट पे यहाँ पे आप क्लास जो है वो मेरे साथ एंटर कर जाइए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। और साइंस के, जनरल साइंस के बहुत important question Bihar SSC inter level और साथ में आरपीएफ का भी हम एक एग्जाम जो क्वेश्चंस हैं वो करने वाले हैं। तो आरपीएफ का भी मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगी। सैटरडे संडे में आपके दो सेशंस होंगे, एक जनरल साइंस का और एक आरपीएफ का। जनरल साइंस का हम बिहार एसएससी इंटर लेवल के एग्जाम के लिए कर रहे हैं और आरपीएफ का जो होगा वो संडे को होगा, जहां पे मैं आपको पचास क्वेश्चन आरपीएफ के कराने वाली हूँ, ठीक है, आरपीएफ के। तो 50 most important question, let's start with this. Buddha ji को समझते हैं और पूरा जो पार्ट है ना इसको यहाँ पे समझते हैं, ठीक है। ये याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा और सब कुछ आपको आगे की थ्योरी से समझ भी आ जाएगा, क्लियर भी होगा। देखिए बुद्ध जी की अगर हम बात करें तो गौतम बुद्ध जी द्वारा शुरू किया गया था Buddhism. Buddhism की बात कर रहे हैं जिसमें शाक्य मुनि और तथागत के नाम से भी जिसको जाना जाता था, मतलब बुद्ध जी को शाक्य मुनि और तथागत के नाम से जानते थे। 563 ईसा पूर्व में जन्म हुआ था महावीर बुद्ध जी का और पूर्णिमा के दिन नेपाल के कपिल वस्तु के अंदर जन्म स्थल जो है वो क्या कहा जाता है, लुम्बिनी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लुम्बिनी, जो नेपाल के कपिल वस्तु वाले क्षेत्र में मौजूद है, नेपाल के कपिल वस्तु क्षेत्र में। तो जन्म स्थल पूछा जाता है तो याद रखिए जन्म स्थल आपका क्या रहने वाला है, पूर्णिमा के दिन नेपाल के कपिल वस्तु, जिसे आज हम लुम्बिनी के स्थल लुम्बिनी कहते हैं। देखिए महावीर बुद्ध जी का जो जन्म है वो पूर्णिमा के दिन ही हुआ था। उनको जो ज्ञान प्राप्ति हुई थी वो भी पूर्णिमा के दिन ही हुई थी और उनकी जो मृत्यु हुई थी वो भी, या जो अब उन्होंने अपना जो देह है उसको त्याग दिया था वो भी उन्होंने पूर्णिमा के दिन ही किया था। तो उनके सारे जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं वो आपके पूर्णिमा के दिन ही आएंगे। और एक चीज और याद रखिए कि गौतम बुद्ध को विष्णु जी का, हमारे भगवान विष्णु जी जो हिंदुइज्म को रिप्रेजेंट करते हैं, उनका इनकारनेशन या उनका ही अवतार कहा जाता है और आठवां अवतार इसको कहा जाता है, ठीक है। बचपन का नाम उनका सिद्धार्थ था, पिताजी का नाम उनका शुद्धोधन, जो कि कौन से वंश को या कौन से शासन को बिलोंग करते थे, शक शासन करके याद रखिए। और माता का नाम कहा जाता है महामाया, जो कि कौशल वंश से बिलोंग करती हैं। सौतेली माँ थी उनकी महाप्रजापति गौतमी या गौतमी के नाम से जिनको कहा जाता है, और आज जो है ना उनको आप गौतम के नाम से भी जानते हो। उनकी सौतेली माँ थी, वो अपने घोड़े के जो नाम देते थे वो घोड़े का नाम क्या कहा जाता था, कंथक। देखिए आपको इन सारी सिचुएशन में घोड़े या फिर उनके जो पेट एनिमल्स होते हैं उनके बारे में आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। और कंथक जो है वो याद रखिए, कंथक जो है वो उनके घोड़े का नाम था। कुछ दिन पहले भी जब मैंने क्वेश्चन पूछा था तो पहला ऑप्शन चेतक था वहां पे, तो सारे बच्चे चेतक ही आंसर दे रहे थे, पर चेतक का जो है वो महाराणा प्रताप के लिए बोलते हैं और कंथक जो है वो उनके घोड़े का नाम था जिसके साथ वो रहते थे और खेलते भी थे। यशोधरा के साथ उनका विवाह होता है और उनके एक पुत्र का नाम, एक पुत्र हुआ जिसका नाम रखा गया था राहुल। 16 साल की उम्र में महात्मा बुद्ध जी की शादी हो गई थी, 16 इयर्स में। तब तो पहले देखिए बहुत पुरानी, आप 563 बीसी की बात कर रहे हो तो बहुत ही अर्ली स्टेज पे शादी हो जाती थी, 15 16 14 साल में शादी हो जाती थी। यहाँ पे संसार के देखिए गौतम बुद्ध जी को कब इस संसार से मोह छूटा, क्योंकि आप कुछ भी कर लो आपकी जो साइकिल है, जो चक्र है वो चलता चला जा रहा है, जहाँ पे हर इंसान किसी ना किसी रीजन की वजह से दुखी है। और उन्होंने चार ऐसे इंसिडेंट्स देखे जिसकी वजह से उनको लगा कि दुख में, जीवन में दुखों के सिवा शायद कुछ नहीं है। जैसे एक बूढ़ा बूढ़ा व्यक्ति, एक बीमार व्यक्ति, एक जर्जर अवस्था में मौजूद व्यक्ति, ऐसे करके उन्होंने संसार के इन दुखों को छोड़ के 29 इयर्स की एज में, 29 साल की उम्र में मोक्ष या निर्वाण के लिए, या कह सकते हैं कि उन्होंने स्पिरिचुअलिटी को समझने के लिए, देखिए जब भी कोई एक पर्सन अपनी हर चीज को छोड़ के स्पिरिचुअलिटी कनेक्ट कर लेता है या स्पिरिचुअल हो जाता है किसी चीज के साथ, या वो भगवान के साथ डायरेक्टली कांटेक्ट बना लेता है, तो एक ना एक चीज की शुरुआत होती है। जैसे कि आप किसी भी धर्म को देखेंगे, चाहे आप यहूदियों के धर्म को देखिए जिसने अब्राहिम या फिर जिसने अब्राहिम का पूरा फॉलो या फॉलो अप किया, आप क्रिश्चियनिटी को देखिए जिसने जुएज या जो जुएज के घर में पैदा हुए क्रिश्चियन हमारे जीसस क्राइस्ट जो बोला जाता है उनके पथ पाथ को फॉलो किया, और समवेयर buddhism को जीसस क्राइस्ट के बर्थ से भी रिलेट किया जाता है। जिस तरीके से हिंदुइज्म से निकल के buddhism बना, जबकि महावीर बुद्ध जो थे वो पैदा हुए हिंदुइज्म, हिंदू फैमिली के अंदर, लेकिन उन्होंने अलग से एक धर्म बनाया। उसी तरीके से जुइस के लिए भी बोलते हैं कि जो आपके जुइस फैमिली थी उसी में जीसस क्राइस्ट का बर्थ हुआ, लेकिन उन्होंने जुइस की बात नहीं सुन के, यानी कि जुइस के जो धर्म थे या उसको नहीं फॉलो करके या उस चीज को एक्चुअली फॉलो नहीं किया, लेकिन उन्होंने अपनी खुद से उस धर्म से निकल के क्रिश्चियनिटी बनाई जिसकी टीचिंग्स उन्होंने दी, लेकिन बाद में जुइस के द्वारा ही उनको मार दिया जाता है। और इसी वजह से इसराइल और पैलेस्टीन या फिर कई ऐसे देश हैं जो इसराइल के अगेंस्ट रहते हैं, क्योंकि वो ये मानते हैं कि जुइस का जो जुइस जो थे वही क्रिश्चियनिटी के लिए या जीसस क्राइस्ट के मर्डर के लिए जिम्मेदार है। तो यहाँ पे वही वाली चीज है, ठीक है। यहूदियों ने तबाही मचा रखी है, तो यहूदियों ने तो हाँ, यहूदियों ने अपनी जमीन के लिए, देखिए अगर आपके घर में घुस के आपको कोई मार रहा है ना, और आप जो है ना वो बस उसका जवाब दे रहे हो और अपने देश को बचाने की कोशिश कर रहे हो, तो ये कहीं से भी तबाही नहीं है, शायद अपने आप को बचाने की बात है। 29 इयर्स की एज में उन्होंने मोक्ष या निर्वाण की तलाश में अपना घर छोड़ दिया, वैशाली पहुंचते हैं और वहां जाके अपने अलारा क्लाम क्ला, अलारा क्लामा जो है उनके शिष्य बनते हैं। बाद में उद्रका उद्रका रामपुत्र के शिष्य बनते हैं। तापसु और मल्लिका गौतम के बुद्ध के पहले शिष्य बने। आनंद और आनंद जो है वो गौतम बुद्ध के गौतम बुद्ध के सबसे पहले शिष्य बनते हैं। और धर्म चक्र परिवर्तन या कानून के पहिए को चालू करने पे उन्होंने सारनाथ के अंदर अपना पहला उपदेश दिया था, जो कि उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है, बनारसी के पास, बनारस के पास, ठीक है। तो पहला उपदेश उन्होंने कहा, जन्म हो रहा है कपिल वस्तु लुम्बिनी के अंदर, उसके बाद उनका जो पहला उपदेश दिया उन्होंने वो सारनाथ में, जिसको धर्म चक्र परिवर्तन के रूप में यहाँ पे जाना जाता है, और उनकी मृत्यु को महापरिनिर्वाण के रूप में जाना जाता है, जहाँ पे हाँ, कई कहते हैं कि कहते हैं कि उनके एक शिष्य ने उनको कुछ ऐसी चीज खिला दी थी जिसकी वजह से वो बीमार हो गए और 80 वर्ष की आयु में उन्होंने अपना देह त्याग दिया, जो कि 583 ईसा पूर्व के लिए कहा जाता है, 483 ईसा पूर्व के लिए कहा जाता है। तो शायद उन्होंने कुछ ऐसा खा लिया था जिसकी वजह से उनको फूड पॉइजनिंग हो गई थी। कई लोग ये कहते हैं कि शायद उनको पॉर्क खिलाया गया था, लेकिन उसका कुछ यहाँ पे एक कोई एविडेंस नहीं है। बस हाँ, ये जरूर कहा जाता है कि उनको ऐसा कुछ खिला दिया था जिसकी वजह से उनके बॉडी में फूड पॉइजन हो गया और उनकी 80 इयर्स की एज में मृत्यु हो जाती है। मृत्यु जो है वो कहा जाता है यहाँ पे, वो कहा जाता है महापरिनिर्वाण रूप में, ठीक है। नहीं भाई, एक तो ये आप यहूदियों को लेके ना अपनी हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू को थोड़ा क्लियर करिए। यहूदी कभी भी इजराइल या पैलेस्टीन के रिफ्यूजीज नहीं थे। आप याद रखिए कि इजराइल जो है ना या यहूदी जो है ना वो 4000 साल पहले भी थे, ठीक है, और पैलेस्टीन या इस्लाम जो है ना वो 1500 साल पुराना है। जरा इस पॉइंट को आप समझा करो और गलत धारणा ना बनाओ कि आपके मन में अगर कोई भी आ, कुछ भी भर रहा है और आप जल्दी से इसको समझ पा रहे हो तो ऐसा नहीं करना है आपको। मैं दो मिनट में फटाफट इस टॉपिक से मैं डाइवर्ट नहीं हूं महात्मा बुद्ध जी के, लेकिन गलत इंफॉर्मेशन जो आपके दिमाग में है वो भी बहुत ज्यादा अंदर तक परकोलेट ना कर जाए, उसके लिए मैं बता देती हूँ कि जो यहूदी है ना, यहूदियों का इतिहास कहा जाता है, जो जुईज है ना, जो जुईज हैं जो आज इजराइल के अंदर है, उनका 4000 साल पुराना इतिहास कहा जाता है। और जो पैलेस्टीन या अरब नेशंस है ना, उनका इतिहास आपका 1500 साल पुराना है, यानी कि यहूदी पहले से हैं। जिस अरब नेशन की आप बात कर रहे हो जहां पे इजराइल, यमन, सूडान, इजराइल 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 वाले क्षेत्र के आसपास की अगर हम बात करें तो Lebanon, Jordania, Jordan, Syria, Iran, Iraq, Saudi Arabia, ये जो सारे कंट्रीज हैं यहाँ पे पहले यहूदी रहा करते थे। इस पूरे क्षेत्र में जहां पे आज इजराइल है ना, वहां पे पहले भी यहूदी रहा करते थे, लेकिन क्योंकि ज्यूज ने जीसस क्राइस्ट की जो डेथ है वो यहूदियों को उसका कारण माना जाता है, इसीलिए इस्लामिक कम्युनिटी ने और क्रिश्चियनिटी कम्युनिटी, जहां पे हिटलर की अगर हम बात करें तो डेढ़ करोड़ थे यहूदी पहले पूरे के पूरे, कम से कम हिटलर ने पचास से पचास लाख के आसपास जो यहूदी हैं उनका कत्ले आम करवाया था। और उसके बाद यहूदी एक ऐसी कास्ट है, एक ऐसा धर्म है जिसकी सबसे ज्यादा हत्या करवाई गई है पिछले कुछ वर्षों के अंदर, जैसे कि तीन साल, तीन साल चार साल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे यहूदी जो है ना वो ब्रिटेन ने बसाया था इसराइल में, क्योंकि ब्रिटेन को पता था ये उसी का गढ़ है, उसको आप रोक नहीं सकते हो। ये कहानी बहुत पुरानी है कि जब आप ये कहते हो कि 1948 में इसराइल बसा था, लेकिन आप पहले याद रखिए वो जमीन पहले यहूदियों की ही थी, उसको अरब लोग आए, उन्होंने यहूदियों को मारा पीटा और उसके बाद उनको हटाया। आज की अगर इजराइल अपनी लड़ाई लड़ रहा है ना, तो इजराइल अपनी जमीन नहीं बचा, अपनी ये नहीं है कि वो किसी की जमीन छीन रहा है। इजराइल या यहूदी आज अपनी जमीन को, अपने घर को वापस ले रहे हैं। इस चीज को जरा समझो और इसकी एक डिटेल वीडियो करेंगे, उसको जरा ध्यान से देखना, क्योंकि अभी तक भी लोग समझ नहीं पाए हैं कि इजराइल को आप गाली देते हो या इजराइल को जब आप गलत बोलते हो ना, तो आप याद रखिए कि इजराइल जो है वो यहूदियों का ही जगह थी, वो यहूदियों का ही देश था, वो तो अरब नेशन से या इस्लामिक कंट्रीज थी जो यहाँ पे आई थी और उसके बाद उन्होंने हटा दिया था। कोई गलत या कोई सही की मशवरा नहीं, आप फैक्ट्स जानिए उसके बाद जज करिए हर चीज का, ठीक है, ये याद रखिए। कहाँ पे, कहाँ पे शौ उससे पहले का इतिहास देखो, गलत इतिहास अगर दिमाग में डालोगे तो गलत ही चीजें परसीव होंगी। यहूदी जो है ना वो आज से एग्जिस्ट नहीं करते हैं, यहूदी बहुत टाइम से एग्जिस्ट करते हैं, बहुत टाइम से। आफ्टर, अच्छा जब आप ये पढ़ते हो, जब आप ये गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ रहे हो और जब आप बीसी और एडी पढ़ते हो तो ये क्या है, बिफोर क्राइस्ट, आफ्टर क्राइस्ट या आफ्टर डेथ ऑफ क्राइस्ट, ठीक है। तो जब आप क्राइस्ट के बारे में पढ़ रहे हो यानी कि आप जीसस क्राइस्ट के बारे में पढ़ रहे हो, ठीक है, जीसस क्राइस्ट के बारे में, और जीसस क्राइस्ट जो थे ना वो यहूदियों के यहाँ पैदा हुए थे, यहूदियों के यहाँ, ये तो आपको पता ही है ना। तो अगर वो यहूदियों के यहाँ पैदा हुए हैं तो इसका मतलब जब buddhism एग्जिस्ट कर रहा था उसके आसपास ही यहूदी आए थे और क्रिश्चियनिटी का बर्थ हुआ था या जीसस क्राइस्ट पैदा हुए थे।
यहाँ पे ये होता है कि इसके लिए आप याद रखिए कि 4000 इतना सा चीज आपको दिमाग में अपने फिट करानी पड़ेगी कि 4000 साल पहले यहूदी थे और इस्लाम जो है ना वो 1500 साल पहले था, तो पैलेस्टीन पहले बस कैसे सकते हैं। ये पूरा एरिया जो है वो यहूदियों का था, पैलेस्टीनियन यहाँ पे आते हैं, इस्लामिक कंट्रीज, अरब नेशन जो है वो यहाँ पे आते हैं, वो यहूदियों को मारते हैं, हिटलर की मदद करते हैं यहूदियों को मारने में। ब्रिटेन बस इतना करती है कि वो जो जगह पैलेस्टीन की थी उसमें इजराइल को घुसने देती है, क्योंकि ब्रिटेन को पता था कि ये जगह है तो इजराइल की ही ना। हालांकि इजराइल जो है वो यहाँ पे अपने आप को ये वाला पूरा, अब इस पूरे सेशन पे ना मैं एक अलग से सेशन ले लूंगी। यहाँ पे हमने दो दिन पहले लगाया भी था, लेकिन मुझे लगा कि इधर ना कहीं पे भी हमको वाली चीज नहीं लेके आनी, नेगेटिव पॉजिटिव या फिर किसी भी तरीके से इजराइल और पैलेस्टीन की सिचुएशंस को हम डिफाइन नहीं करते, नहीं तो वो हमारा वो बायसनेस कहीं ना चली जाए। लेकिन मुझे लगता है अब तो आपको समझाना ही पड़ेगा चीजों को लेके। So we'll do a session on Israel and Palestine, तब आपको थोड़ा सा क्लियर होगा कि पैलेस्टीनियों का और इजराइल का जो पूरा टाइम पीरियड है वो क्या है। और अगर आज लड़ रही है इजराइल तो किसी जमीन, किसी दूसरे को मारने के लिए नहीं लड़ रही, अपनी जमीन को बचाने के लिए लड़ रही है इजराइल। इजराइल और यहूदियों का वही कंडीशन है जो इंडिया और हिंदुओं का है। इसका कनेक्शन जरा समझ के देखना यहाँ पे कैसे चीजें जाती हैं। इन अ वे पहले हम गौतम बुद्ध की क्लास कर लेते हैं। गौतम बुद्ध की शिक्षाएं जो जीवन के चार महान सत्यों में से कही जाती हैं। पहला, संसार दुख और कष्ट से भरा हुआ है, ठीक है। आपको दुनिया में सिर्फ दुख और कष्ट ही दिखेंगे, माइजरी और सौरव दिखेगा। मनुष्य की जो इच्छाएं हैं वही दुखों का मुख्य कारण है। हमको ये बनना है, हमको ये चाहिए, हमको इधर जाना है, हमारे पास इतना पैसा होना चाहिए, हमारे पास ये होना चाहिए। ये जो हमारी इच्छाएं हैं ना वही हमारे दुखों का कारण होती हैं। अगर कोई इच्छाएं नहीं होंगी तो किसी भी तरीके का कोई दुख नहीं होगा। और इच्छाओं को आप मार सकते हो किससे? आठ गुना पथ जो है ना उससे आप मार सकते हो। यहाँ पे धर्म, बौद्ध धर्म के आठ गुना पथ कौन से कहे जाते हैं? आप सही भाषा इस्तेमाल करिए, उचित भाषा। आपकी आजीविका, लाइवलीहुड जो है वो एक बेटर और एक नॉर्मल लाइवलीहुड होना चाहिए। आप हर टाइम पे अपने एफर्ट्स डालिए, थॉट्स जो है ना, अपने विचार जो है उनको सही रखिए, अपने एक्शंस को सही रखिए, अपने कार्य को सही रखिए, गलत काम नहीं करिए। आप स्मरण करिए, यानी कि आप रिमेम्बर करिए चीजों को, या आप ग्रेटफुल होइए उन लोगों के लिए जिन्होंने आपके लिए कुछ किया है। एकाग्रता यानी कि कंसंट्रेशन लेवल आपका हाई होना चाहिए और आप सचेतन होने चाहिए, या आपका माइंडफुलनेस होना चाहिए, यानी कि दिमाग जो है वो सचेता, हमेशा सचेत होना चाहिए।
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। छह दिन की वॉर आपको बस याद है। शौ, इसके बारे में जब हम डिटेल में वीडियो करेंगे ना तब हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये गलत अवधारणा आपने जहां से भी सुनी है उसको साफ करो पहले। और अगर किसी भी चीज का इतिहास, ये तो फिर वही वाली, अगर आप ये ना, अगर आप ये बात इजराइल के लिए या ज्यूइश के लिए कह रहे हो तो आप ये बात फिर हिंदुओं के लिए भी एप्लीकेबल कर रहे हो। जब आज आप अपना जम्मू कश्मीर मांगते हो ना, तो आप क्यों बोलते हो कि जम्मू कश्मीर हमारा है, क्यों बोलते हो? हम कहते हैं ना, जब जो जो पीओके वाला ऑक्यूपाइड वाला जो पार्ट है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड वाला कश्मीर जो है, वो हम कहते हैं वो आज हमारा है, कहते हैं ना, तो आप क्यों कहते हो उसको? फिर तो आप उसको भी नहीं मानो अपना। अगर आप जेरूसलम को या फिर आप इजराइल को गलत ठहरा रहे हो ना, तो फिर आपका जम्मू कश्मीर को ऑक्यूपाई करना भी गलत हो जाएगा। ये बात आप याद रखो, एग्जैक्ट हिस्ट्री है, एग्जैक्ट यहाँ पे पढ़ो, यहाँ पे ये वाली चीजें कैसे क्या करनी है। देखिए यूएसए का रोल है, ब्रिटेन का रोल है, लेकिन हिस्ट्री इज हिस्ट्री. किसी ऐतिहासिक चीज को आप भुला नहीं सकते हो, किसी ऐतिहासिक चीज को आप नकार नहीं सकते हो। यहूदियों की जगह थी, यहूदी थे 4000 साल पुराने, इस्लाम या अरब जो है ना वो बना ही 1500 साल पहले है, तो कैसे हो सकता है इजराइल उनका? थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा माइंडफुलनेस अपनी दिखाइए आप। जो धर्म बना ही 1500 साल पहले है, उसके ऊपर आप चार हजार, चार हजार साल पहले बनी हुई जगह को कैसे आप उनको दे सकते हो? Any which ways we'll do it in detail, तब आप चीजें समझेंगे। This is not the right time and right place. बौद्ध साहित्य को पाली भाषा में लिखा गया था, क्वेश्चन पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। बौद्ध साहित्य की जो भाषा है वो क्या लिखी जाती है? पाली भाषा लिखी जाती है। बौद्ध साहित्य के जो धार्मिक ग्रंथ हैं या फिर जो उनकी राइटिंग्स हैं वो लिखी गई हैं विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक, मिलिंद पन्हो और त्रिपिटक, त्रिपिटक के अंदर। विनय पिटक जो है वो बौद्ध मठ के कानूनों से संबंधित है। जो मठ होते हैं, जैसे कि बौद्ध जो है ना वो कभी भी औरतों को प्रवेश नहीं करने देते थे। महात्मा बुद्ध जो है वो औरतों को कभी भी प्रवेश नहीं करने देते थे, फीमेल्स को कभी अलाउड नहीं करते थे अपने मठों के अंदर। उनका ये कहना, उन वो इसमें महिलाओं को गलत नहीं मानते थे वो, लेकिन वो ये कहते थे कि महिलाओं के ऊपर तो उन्हें पूरा भरोसा है कि वो यहाँ के कानून, यहाँ के धर्म, यहाँ का आचरण को फॉलो कर लेंगे, लेकिन महिलाओं के आने के बाद ये जो पुरुष है ना, ये शायद ये आचरण या फिर ये सही ढंग से रह ना पाएंगे। यानी कि उन्हें औरतों पे भरोसा था, पर उन्हें पुरुषों पे भी पूरा भरोसा था कि ये नहीं मानने वाले, अगर औरतें आ जाएंगी ना तो ये अपने आचरण को पूरा नहीं करेंगे। और ये buddhism के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है, ये buddhism के अंदर मेंशन है, ठीक है।
फोर एटी थ्री ईसा पूर्व में बौद्ध परिषद में उपली द्वारा ये विनय पिटाका जो है या विनय पिटक जो है वो सुनाई गई थी। सुत्त पिताका कहा क्या कही जाती है? सुत्त पिताका बुद्ध के उपदेशों के लिए, देखिए विनय पिताका में बुद्ध के कानून है, किस चीज के? मठ के कानून है, जहाँ पे बौद्ध जी के द्वारा अलग-अलग मठ बनाए गए थे और उनमें लोगों को टीचिंग्स दी जाती थी जिसमें औरतों को आना निषेध था। तो मठों के जो कानून थे वो किसमें लिखे हुए हैं? विनय पिताका में। सुत्त पिताका में जो बुद्ध थे उनके उपदेश लिखे गए हैं और उसको पांच पार्ट्स में डिवाइड भी किया है। अभिधम्म पिताका में भी बुद्ध के उपदेशों के जीवन और दर्शन से संबंधित है यहाँ पे, राइट, दर्शन से संबंधित है। मिलिंद पन्हो, मिलिंद पन्हो ये ग्रीक राजा मेनेंडर और बुद्ध भिक्षु नागसेना के साथ जो बातचीत है उसको लेके संबंधित है। और त्रिपिटक के अंदर बौद्ध धर्म की पवित्र पुस्तक है और इसको कंपाइल करके काफी सारी चीजें मेंशन यहाँ पे की गई हैं, ठीक है। चलिए बौद्ध परिषद की अगर हम बात करें तो पहला परिषद जो हुआ था 483 ईसा पूर्व में सप्तपर्णी गुफाओं में राजगृह जो कि वैशाली में स्थित है वहां पे हुआ था, जिसकी जो पूरा आयोजन है या जो इसका चेयरपर्सन था वो था महाकश्यप और इसके संरक्षक यानी कि किस राजा के अंडर हुआ था? अजात शत्रु। कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करते हैं? हरंकिया वंश को। और उपली जो इसमें किताबें लिखी गई हैं जिनको विनय पिताका और सुत्त पिताका के नाम से आप जानते हो यहाँ पे, तो उपली के द्वारा या उपाली भी लिखा जाता है, उपाली के द्वारा विनय और आनंद के द्वारा सुत्त पिता पिताका नाम की दो बुद्ध साहित्यों का संकलन भी किया गया था। बुद्ध की मृत्यु के ठीक बाद इसे पहली बार आयोजित किया गया था, यानी कि जब महावीर बुद्ध जी की मृत्यु हुई थी, उनकी डेथ हो गई थी, उसी टाइम पहला परिषद या पहला जो बुद्ध का काउंसिल है उसको ऑर्गेनाइज किया था। दूसरा परिषद कहा जाता है 383 ईसा पूर्व में, जो कि चुल्लावांगा वैशाली के अंदर मौजूद है, वहां पे हुआ था ये। इसके जो संरक्षक थे वो थे यहाँ पे सबकामी, और राजा जो थे यानी कि जिसकी जो जो राजा जिसके पेट्रोनेज में हुआ था वो थे कालाशोक, जो शिशुनागा डायनेस्टी को बिलोंग करते हैं, और अध्यक्षता जो हुई थी वो सबकामी के दौरान हुई थी या सबकामी के सामने हुई थी। तीसरी परिषद कही जाती है अशोक रामा पाटलिपुत्र में, जो कि 250 ईसा पूर्व में हुई थी। इसकी अध्यक्षता मोगला मोगाली पट्टू टीसा के द्वारा की गई थी। मोगाली पट्टू टीसा संरक्षक राजा अशोक, अशोक के द्वारा धर्म अपनाया गया था buddhism, और चंद्रगुप्त मौर्य जो उनके दादा कहे जाएंगे उनके द्वारा जो धर्म अपनाया गया था वो था जैनिज्म। तो जैनिज्म और buddhism ये भी याद रखना है आपको कि जैनिज्म और buddhism दोनों धर्म समकालीन कहे जाते हैं। आपके जैनिज्म और buddhism के कुछ काल जो हैं वो समान है।
तीसरी परिषद के दौरान अभिधम्म पिटाका इसको जोड़ा गया था, या अभिधम्म पिटक कहते हैं उसको जोड़ा गया था। बौद्ध बौद्ध पवित्र ग्रंथ त्रिपिटक जो है उसका पूरा यहाँ पे आपका संकलन यानी कि उसको कंबाइन भी किया गया था। और उसके बाद इसी तीसरी परिषद में अशोक ये कहते हैं कि बौद्ध धर्म को पूरे दुनिया भर में प्रचार किया जाएगा और इसी के लिए अशोक, सम्राट अशोक क्या करते हैं, पूरी दुनिया में अपने जो अनुया, जो buddhism के अनुयायी हैं उनको भेजते हैं, जिसमें उनके दामाद और उनका बेटा ऐसे काफी सारे लोगों को भी यहाँ पे भेजा जाता है। चौथी परिषद हुई थी कश्मीर के कुंडलवन में, जिसकी अध्यक्षता वासुमित्र और अश्वघोष के द्वारा की गई थी और राजा थे कनिष्क, ठीक है। कनिष्क से के संरक्षण में कुषाण डायनेस्टी को ये बिलोंग करते हैं। और इसी चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल में ये होता है कि महायान और हीनयान ये दोनों अपने अपने अलग पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं, यानी कि इनका हो जाता है यहाँ पे डिवीजन। गौतम बुद्ध की मृत्यु के बाद बौद्ध धर्म तीन भागों में डिवाइड हो गया। चौथी काउंसिल के बाद तो क्लियरली डिवाइड हो गया, हीनयान, महायान और वज्रयान। मीनयान, हीनयान, महायान और वज्रयान। हीनयान कौन होते हैं? जो वास्तव में गौतम बुद्धा की, गौतम बुद्ध की जो वास्तविक शिक्षाएं हैं उनको निर्वाण प्राप्त करने में विश्वास करते हैं, मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते, ठीक है। buddhism का एक सेक्ट जो कि आपका हीनयान कहा जाता है, वो मूर्ति पूजा नहीं मानते हैं, वो buddhism की ही जो buddhism की जो थिंकिंग है या buddhism के जो वर्डिंग्स थे उनको लेके मेडिटेशन करने में विश्वास करते हैं। और पाली भाषा का उपयोग हिना हीनयान ही करते हैं, मतलब जो आपका buddhism जो ओरिजिनली पाली भाषा में जिसके स्क्रिप्ट्स लिखे गए थे उसको हीनयान फॉलो करता है। महायान क्या कहता है कि गौतम बुद्ध की कृपा से निर्वाण प्राप्त होता है, ना कि उनकी शिक्षाओं का पालन करने से, ठीक है। गौतम बुद्ध को वो अपना आइडल मानते हैं, हीनयान जो है वो उनकी जो टीचिंग्स हैं उनको आइडल्स मानते हैं, ठीक है। दोनों में डिफरेंस है। हीनयान ये कहते हैं कि जो उनकी शिक्षाएं हैं उनको अगर आप ध्यान दोगे तो आपको निर्वाण मिलेगा, आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी। जबकि महायान ये कहते हैं कि आप सिर्फ और सिर्फ गौतम बुद्ध को मानो, जैसे हम अगर सिर्फ और सिर्फ हम विष्णु जी को माने या हम कृष्ण जी की जो मूर्ति है उसको अगर हम मानते हैं तो आप महायान टाइप हो गए, है ना। और अगर आप कृष्ण जी के द्वारा कही गई जो गीता है उसको अगर आप मानते हो तो आप क्या हो गए, आप हीनयान हो गए। ये वाला कॉन्सेप्ट है। तो अगर आप सिर्फ गौतम बुद्ध की, है ना, आप टीचिंग्स को मान रहे हो तो आप हीनयाना हो। और अगर आप सिर्फ गौतम बुद्ध की जो आइडल है, जो प्रतिमा है उसको मान रहे हो और सोच रहे हो कि उससे निर्वाण जो है वो प्राप्त हो सकता है, तो महायान में आते हैं। महायान मूर्ति पूजा में विश्वास करते हैं, इसीलिए वो गौतम बुद्ध का जो आइडल है, जो उसकी स्टैचू है, उसके सामने बैठ के मेडिटेशन करते हैं और उनका ध्यान करते हैं। देखिए, धर्म सिर्फ उस चीज के लिए संबंधित है, वो धर्म वो चीज है जो आपको गलत काम करने के लिए अलाउड ना करे। वास्तविक धर्म वो है जो आपको किसी भी गलत राह के लिए ना ले जाए। वास्तविक धर्म जो है वो है जो जो आपको अपने आप को स्पिरिचुअलिटी कनेक्ट कर दे, या आपके दिमाग में इतनी सी चीज समझ आ जाए कि जो सोल अथॉरिटी है या सुप्रीम है ना, वो गॉड ही है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, राइट। वज्रयान ये कहते हैं कि काले जादू से या जादुई चालों से, ठीक है, आप क्या कर सकते हो, निर्वाण प्राप्त यहाँ पे कर सकते हो, राइट। तो महायान आइडल वर्शिप या गौतम बुद्ध जी की जो मूर्ति है उसकी पूजा करते हैं, जबकि हीनयान जो है वो गौतम बुद्ध की मूर्ति नहीं, लेकिन उनकी जो टीचिंग्स हैं उसमें ज्यादा विश्वास करते हैं। मेरे ख्याल आप चीजें क्लियर हैं ये वाली। गौतम बुद्ध से जुड़े हुए प्रतीक क्या कहे जाते हैं? जन्म को आप कमल या बैल से संबंधित करते हो, महान त्याग घोड़ा या अश्व से रिप्रेजेंट किया जाता है, पहला उपदेश सारनाथ पहिए से रिप्रेजेंट करते हैं, निर्वाण मोदी बोधि जो वृक्ष वृक्ष होता है बोधि वृक्ष के नाम से जानते हैं, जो पीपल का वृक्ष है उसके लिए बोलते हैं, और महान महापरिनिर्वाण इसको हम स्तूप से स्तूपा से जानते हैं। यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ पे, वही आपको हेल्प भी करेंगे। बुद्ध के समय के जो इंपॉर्टेंट भिक्षु हैं वो कौन है? आनंद, बुद्ध के साथी भी रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट शिष्य भी इनको कहा जाता है। अनुराधा मानसिकता का स्वामी जिसे कहते हैं। महाकश्यपा राजगृह में जो बौद्ध परिषद आयोजित हुई थी वो इन्हीं के टाइम पे हुई थी। मोगलाना प्राकृतिक शक्तियां या नेचुरल पावर्स मोगलाना, देखिए मोगलाना के लिए कहा जाता है ये वो पर्सन है जो पानी पे भी चल पाते थे, वाटर। और ये buddhism में ये बोला भी गया है, या buddhism में अगर आपने कभी buddhism को ध्यान से पढ़ा होगा तो आपने समझा होगा कि अगर आपको buddhism में आप अगर सारी उनकी जो ध्यान या मेडिट, देखिए buddhism में अगर आपने मेडिटेशन वाला कॉन्सेप्ट समझ लिया कि अगर आप मेडिटेट कर पाते हैं और उस ध्यान से आप अपने को किसी दूसरे वर्ल्ड में ले जा पाते हैं तो आपके ब्रेन का जो इंपॉर्टेंस है, ब्रेन की जो आईक्यू है इतनी बढ़ जाती है कि आप फील कर सकते हैं पृथ्वी की मूवमेंट को भी, पृथ्वी की गति को, या आप पानी पे चलने के लिए भी समर्थ हो जाते हैं। तो मोगलाना जो है ना, जैसे उन्होंने लिखा है कि उनके पास प्राकृतिक शक्तियां थी, पर मोगलाना उन पर्सन्स में से कहे जाते हैं जो शायद पानी पे भी चल पाते थे। सरिपुत धम्म में महान अंतर्दृष्टि रखने वाले और उपाली जो है वो किसके गुरु कहे जाते हैं? वो विनय के गुरु कहे जाते हैं। और प्रति अश्वघोष, नागार्जुना और बुद्ध घोष, इनको क्या कहा जाता है? इनको बौद्ध विद्वान के रूप में जाने जाते हैं। अश्वघोष कनिष्क के समय थे, नागार्जुना ये जो सतवाहना राजा थे उनके समय पे थे, और बुद्ध घोष करके याद रखिए जिनको बुद्ध मगा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज याद रखिए, जल्दी से बताइए, which caves is a cultural mix of religious art of Buddhism, Hinduism और जैनिज्म?
देखिए there is nothing, there is an universal power, इतना चीज एक्सेप्ट करते हो आप लोग, एक यूनिवर्सल पावर है जो कि आपको कंट्रोल कर रही है, ठीक है। आपको अगर ये लगता है कि कुछ भी भगवान नहीं है, कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता है, ये तो लोग ही हैं जो इस दुनिया को चला रहे हैं या पृथ्वी को चला रहे हैं, then you are completely wrong. आप ये मत मानो या आप ये अंधविश्वास के साथ पूजा नहीं करो, या आप ये आइडल वर्शिप हो सकता है आप मानो या ना मानो, किसी को आइडल वर्शिप अच्छी लगती है, किसी को सिर्फ ध्यान अच्छा लगता है, लेकिन अगर आप ये चीज को नकारते हो कि कुछ भी नहीं है, कोई पावर नहीं है, ये तो दुनिया अपने आप चल रही है क्योंकि हवा तो चलनी है तो चल ही रही है, तो then you are completely wrong, right. और ये बिलीवर बिलीवर होता है, चाहे वो अपने धर्म को या किसी भी चीज को रॉन्ग लेके समझ, उसके लिए वो आस्था है। आप ये समझो किसी भी पर्सन के लिए वो आस्था है जिस चीज पे वो विश्वास कर रहा है, वो गलत है या सही है उसको वो नहीं देख रहे हैं। वो फर्म बिलीवर कहे जाते हैं जो कि बिना ये जाने कि चीज गलत है या सही है उसके ऊपर विश्वास करते हैं। और हमें लग रहा है ना वो चीज गलत है या सही है, लेकिन जो मान रहा है उसको वो चीज हमेशा सही ही लगती है। So this is always defined as, कभी भी किसी के रिलीजियस, कभी भी किसी के धर्म को लेके कुछ भी नहीं बोलना है, ठीक है। धर्म हमेशा एक सेंसिटिव इशू कहा जाता है। कौन सी गुफाएं बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और जैन धर्म को रिप्रेजेंट करती हैं? तो एलोरा गुफाएं जो कि महाराष्ट्र के अंदर लोकेटेड हैं वो buddhism, हिंदुइज्म और जैनिज्म तीनों को रिप्रेजेंट करती हैं। निम्न में से क्या बौद्ध और जैन दोनों में समान है? तो नॉन वायलेंस, अहिंसा कहीं पे भी और कोई भी नहीं सिखाता है। अहिंसा जो है ना वो आपकी कहीं पे भी सिखाई नहीं जाती। Buddhism और जैनिज्म दोनों नॉन वायलेंस को आ, या अहिंसा को आ, किस नॉन वायलेंस कैसे कहते हैं ना, आ, हिंसा कहीं भी नहीं सिखाई जाती, सॉरी, कहीं पे भी आपको कोई भी धर्म हिंसा नहीं सिखा रहा है। एटलीस्ट Buddhism, हिंदुइज्म, सिखिज्म ये धर्म तो नहीं सिखा रहे हैं, हिंदुइज्म जो है वो तो नहीं सिखा रहे हैं। तो कहीं पे भी आपको नॉन वायलेंस या फिर हिंसा नहीं सिखाई जाती है। हर धर्म यही कहता है अहिंसा जो है वो अहिंसा के पथ पे चलना चाहिए, आपको हिंसा नहीं करनी है। नालंदा विश्वविद्यालय विशेष रूप से सीखने का महान केंद्र था किस जगह का? Buddhism का। नालंदा में बुद्ध की टीचिंग्स दी जाती थी, बौद्धिस्ट जो है वो मॉन्की थे जो इस चीज को पढ़ा रहे होते थे, तो Buddhism याद रखिए। औरंगाबाद जिले महाराष्ट्र में अजंता की गुफाएं निम्नलिखित में से किस धर्म से संबंधित है? तो अगर एलोरा की गुफाएं कही जाए या औरंगाबाद की कही जाए डिस्ट्रिक्ट जो कि अजंता के लिए कही जाती है, वो किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? Ajanta is famous for Buddhism. Ajanta और एलोरा की गुफाएं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट 1983 में आने वाली सबसे पहली साइट है भारत की तरफ से। अजंता, एलोरा, बाद में फिर ताजमहल और लाल किले को जोड़ा गया था। तो सबसे पहले अजंता और एलोरा, क्योंकि Buddhism को सबसे प्राचीन धर्मों से भी माना जाता है। पहली बुद्ध पर बुद्ध परिषद कहाँ पे हुई थी? फर्स्ट काउंसिल कहाँ पे हो रही है? राजगृह के टाइम पे, राजगृह में।
जो कि बिल्कुल बुद्ध जी की मृत्यु के बाद ही हुई है। सबसे पुराना बौद्ध साहित्य कौन सा कहा जाता है? सबसे पुराना बौद्धिक या बौद्ध साहित्य किसको कहते हैं? त्रिपिटका के लिए या त्रिपिटक के लिए बोला जाता है। भगवान बुद्ध ने अपनी अंतिम साँसें कहाँ पे ली थी? वेयर ही डाइड, लास्ट में उनकी अपनी अंतिम साँसें महापरिनिर्वाण के रूप में कुशीनगर के अंदर इसको कहा जाता है। लास्ट ब्रेथ कहते हैं कि फूड पॉइजनिंग की वजह से उनकी मृत्यु हो गई। बुद्ध ने अपना पहला धार्मिक संदेश कहाँ पे दिया था? सारनाथ, उत्तर प्रदेश के लिए बोलते हैं, बनारस के पास में ये पूरा लोकेटेड है यहाँ पे। Which one of the following is not included in the eight fold path of Buddhism? Right speech, चिंतन, डिजायर, कंडक्ट। नहीं, डिजायर तो करना नहीं है ना अपने को, जो इच्छाएँ होती हैं वही तो दुख का कारण होती है ना, तो इच्छाएँ अगर बढ़ाएँगे तो कैसे आपको चैन मिलेगा। विनय पिता का, विनय पिता का बुद्धिस्ट टेक्स्ट के लिए कहा जाता है, अभी आप पढ़ चुके हो यहाँ पे। सबसे ओल्डेस्ट और स्मॉलेस्ट सेक्शन भी कहा जाता है त्रिपिटका में, सबसे स्मॉलेस्ट सेक्शन भी इसको कहते हैं। गौतम बुद्ध जी के घोड़े का नाम क्या था? तो कंथक करके या कंथका करके बोला जाता है, कंथाका, कंथक करके। चौथे बुद्धिस्ट परिषद को डैश की अध्यक्षता में आयोजित किया गया था। चौथी बुद्ध पर, बुद्ध परिषद कहाँ पे आयोजित की गई थी या किसने आयोजित की थी? तो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कश्मीर के अंदर हुई थी, कुंडलवनम के नाम से जाना जाता है। 72 एडी के अंदर इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। और इसमें आपको क्या याद रखना है? वासुमित्रा, वासुमित्रा और दूसरा नाम भी याद रखना है, दो नाम याद रख लीजिए, दोनों में से कुछ भी पूछा जाएगा, अश्वघोष और वासुमित्रा, दो नाम याद रखने हैं यहाँ पे। गौतम बुद्ध ने किस भाषा में शिक्षा दी थी? तो गौतम बुद्ध की जो खुद की लैंग्वेज होती थी वो क्या होती थी? प्राकृति। और जो लैंग्वेज यूज की गई है आपके कॉन्टेक्स्ट में या किताबों के अंदर वो पाली लैंग्वेज कही जाती है। निम्न में से कौन सा प्रतीक चिन्ह गौतम बुद्ध जी के त्याग से संबंधित है, यानी कि उनके एबडिक्शन से रिलेटेड है। जब वो अपने घर से निकले 29 इयर्स की एज में उन्होंने सब कुछ त्याग दिया। घोड़े से याद रखें, घोड़ा, ठीक है, हॉर्स जो होता है उसको बांधना रोकना बहुत ही मुश्किल होता है, हॉर्स को काबू करना बहुत मुश्किल होता है। एबडिक्शन करके याद रखें, एबडिक्शन घोड़ा। निम्नलिखित राजाओं में से कौन महावीर और बुद्ध दोनों का समकालीन रहा है? महावीर जैन के लिए लिखा हुआ है, ठीक है, महावीर जैन और हमारे गौतम बुद्ध जी, ठीक है, महावीर जैन और गौतम बुद्ध जी दोनों के समकालीन कौन से राजा थे? दोनों के समकालीन कौन से राजा को कहा जाता है? तो बिंबसार करके याद रखिए, बिंबिसार दोनों के समकालीन है। बौद्ध धर्म के प्रतीत समुत्पाद यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ डिपेंडेंट अराइजिंग, ये कितने सिद्धांतों में या कितने भागों में डिवाइड की गई है? तो आप 12 करके याद रखिए इसको, प्रिंसिपल ऑफ डिपेंडेंट अराइजिंग डिपेंडेंट कहते हैं। पाली जो ट्रेडिशन है जिसमें ये लैंग्वेज पूरी यूज की गई थी उसमें इसको लिखा जाता है यहाँ पे। तो ट्वेल्व, गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण के समय मगध के राजा निम्नलिखित में से कौन थे? तो जब, जब गौतम बुद्ध जी का महापरिनिर्वाण हुआ है, यानी कि जब उनकी डेथ हुई है, जब उन्होंने अपना शरीर या अपना देह त्यागा है, तो उस समय कौन सी डायनेस्टी मगध डायनेस्टी थी मगध में? तो हरंकिया डायनेस्टी करके याद रखिए, उस समय हरंकिया डायनेस्टी थी जिस जिसके रूलर कहे जाते हैं अजात शत्रु, हरंकिया डायनेस्टी या अजात शत्रु। बौद्ध संघ में प्रवेश पाने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती थी? भाई इतने साल के आप मिनिमम होना चाहिए ताकि आप अपने बढ़िया कपड़े वपड़े धो पाओ, खाना वाना बना पाओ, और जो बुद्ध जी कह रहे हैं, जो गौतम बुद्ध जी कह रहे हैं, एटलीस्ट आप उसको समझ पाओ कि वो कह क्या रहे हैं, है ना, इतनी समझ होनी चाहिए। तो पंद्रह साल की उम्र जो है उसमें प्रवेश हो जाता था। महिलाओं का प्रवेश वर्जित था, महिलाएं नहीं आ सकती थी। बौद्ध धर्म के निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय मानता है कि गौतम बुद्ध से पहले छह बुद्ध और भी हुए थे? बताइए, ये भी यहाँ पे कंट्रोवर्शियल चीज है। कई लोग ये कहते हैं कि जो buddhism है वो शुरू ही महात्मा बुद्ध से हुआ था, लेकिन कई बार जो है ना वो बौद्ध संप्रदाय ये कहता है, बौद्ध का ये वाला जो सेक्ट है, लिख लेते हैं आंसर पहले ही, महायान ये कहता है कि जो बौद्धिज्म गौतम बुद्ध जी थे उनसे पहले भी काफी सारे जो लोग हैं या जो बुद्ध छह बुद्ध गुरु जी जैसे कह लीजिए वो आए थे, जैसे विपश्वी, सिखी, वृषुबी, क्रकुंद शंददा, क्रकुकंदशदा, कनुमुनि और कश्यप, ऐसे करके ना छह और भी गुरु थे जो आए थे यहाँ पे। तो buddhism या बुद्ध जो है ना वो अकेले नहीं थे, उनसे पहले भी काफी लोग जो हैं वो यहाँ पे आए हैं और काफी कितने छह लोग आपको याद रखना है, ठीक है। और महायान वही है जो ये कहता है कि गौतम बुद्ध की कृपा से निर्वाण प्राप्त होता है, ना कि उनकी शिक्षाओं से। तो महायान आपको किसके लिए टीचिंग दे रहा है? आइडल वर्शिप के लिए, यानी कि गौतम बुद्ध जी के लिए ही यहाँ पे वर्शिप कर रहा है, गौतम बुद्ध जी की जो है वो मान रहा है पूजा। और यहाँ पे महायान याद रखिए जो ये कहता है कि गौतम बुद्ध से पहले भी छह बुद्ध हुए थे, ठीक है। Which of the following sect believes that Gautam Buddha was preceded by Sikh Buddha? तो यहाँ पे महायान। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में किस मुद्रा में दिया था? पहला जो उनका उपदेश दिया था गौतम बुद्ध जी के द्वारा, जो पहला सरमन या पहला अपना उपदेश जो दिया था वो क्या था? धर्म चक्र मुद्रा के नाम से जाना जाता है, ठीक है, धर्म चक्र मुद्रा। गौतम बुद्ध किस कुल यानी कि किस शासन या किस कुल से बिलोंग करते थे? तो जो उनके फादर का होगा वही गौतम बुद्ध जी का भी होगा, इसीलिए गौतम बुद्ध जी को कई लोग शाक्य वंश से रिप्रेजेंट करते हैं। कपिल वस्तु और लुम्बिनी वाला जो क्षेत्र है जो आज इंडिया और नेपाल के बॉर्डर पे है, वहां पे शाक्य वंश जो है वो उस समय राज करता था या शासन था उनका। गौतम बुद्ध के समय आम्रपाली एक नर्तकी थी और वो कौन से शहर से बिलोंग करती थी? तो वैशाली शहर करके याद रखिए। आम्रपाली जो है वो बुद्ध जी के साथ काफी टीचिंग्स में शामिल हुई थी। जब बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ तब उनकी उम्र कितनी थी? देखिए 29 इयर्स की एज पे वो घर से निकले और जब वो 35 35 साल के थे तब उनको जो है वो यहाँ पे ज्ञान प्राप्त हुआ। तो एक मेच्योर पर्सन जो काफी कुछ चीजें समझ सकता है, जिंदगी के उतार चढ़ाव को समझ सकता है, वो बेसिकली 35 साल का तो है ही यहाँ पे। बुद्ध जी का जो जन्म हुआ था वो 563 बीसी के अंदर नेपाल के अंदर कहा जाता है। किस मौर्य शासक ने सबसे पहले बौद्ध धर्म अपनाया था? कौन सा मौर्य शासक? तो जैनिज्म अगेन हम किसके लिए कह रहे हैं? जैनिज्म हम चंद्रगुप्त मौर्य के लिए कह रहे हैं, लेकिन आप अशोक करके याद रखिए, अशोक ने buddhism को अपनाया था जब कलिंगा की वॉर में हजारों लोगों की मृत्यु हो गई थी, तो उन्हें लगा कि ये तो गलत हो गया सारा कुछ। What was the real name of Gautam Buddha? तो सिद्धार्थ करके याद रखिए, सिद्धार्थ जो है ना उनका रियल नेम कहा जाता है। तो एक बार ये सारे क्वेश्चन आप रिवाइज कर लीजिएगा, जो थ्योरेटिकल पार्ट है वो पूरा पढ़ लीजिएगा। थ्योरेटिकल पार्ट कंपैरेटिवली क्वेश्चन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहां से आपको कोई भी क्वेश्चन अच्छे से कवर किया जा सकता है, सारा क्वेश्चन आपको बढ़िया से वहां पे कवर होंगे, ठीक है। तो एक बार जल्दी से इसको रिवाइज कर लीजिएगा, पीडीएफ आपकी अपडेट हो जाएगी एज यूजुअल जैसे अपडेट होती है यहाँ पे, और सारा सेगमेंट भी मैं यहाँ पे अपडेट करा दूंगी, जो भी है क्वेश्चंस भी अपडेट हो जाएंगे। तो दिस इज अ, कहते हैं ना कि एक क्रिस्प तरीके से आपको दिया हुआ है, एग्जाम में जाने से पहले बस इसको एक बार रिवाइज कर लीजिए। मेरे ख्याल buddhism से इतने ही क्वेश्चन या यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे भी जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। और दूसरी चीज, किसी भी चीज के लिए अवधारणा नहीं बनाइए। ये जो वॉर चल रहा है उसमें काफी सारे ऑनलाइन वीडियोज भी आ रहे हैं, जिसमें कई लोग किसी भी प्रकार से बहुत सारी वीडियोज जो है ना वो अपडेट भी कर रहे हैं यहाँ पे। तो याद रखिए कि थोड़ी बहुत चीजें समझनी पड़ेंगी, हमको समझना पड़ेगा इतिहास और चीजें, तब जाके किसी भी तरीके से अपना माइंड मेकअप करिए। आज हम ये कह रहे हैं कि वी इंडिया अगर कह रहे हैं कि we are standing with Israel, और इसराइल अगर बड़े बड़े जो आप कई जो बुद्धिजीवी देखेंगे वो जो बुद्धिजीवी लोग हैं particularly they are supporting Israel, क्योंकि उनको पता है कि Israel is not actually fighting या इसराइल किसी को मार नहीं रहा है, कि इसराइल मार के या इसराइल, देखिए वॉर कभी भी सही नहीं होती, तो जो लड़ाई हो रही है, जो युद्ध हो रहा है वो कंप्लीटली गलत हो रहा है, उसमें कोई दो राय नहीं है, हंड्रेड परसेंट रॉन्ग हो रहा है। जो वॉर हो रही है एक सौ परसेंट जो है वो गलत हो रही है, किसी भी तरीके से उसको जस्टिफाई एक सेकंड के लिए भी या एक परसेंट के लिए भी किया नहीं जा सकता। लेकिन जब आपको फैक्ट्स पता होने हो या किसी की भी तरफ आप हो, जैसे इंडिया का stand is with Israel, why not with Palestine, या कई सारे लोग जो हैं जो काफी बुद्धिजीवी वर्ग है वो अपना साथ जो है वो इजराइल के साथ दे रहे हैं, ना कि पैलेस्टीनी। अगर आपको पता होता कि ये इजराइल ही गलत है और पैलेस्टीन को वो मार के यहाँ से भगा रहे हैं, या फिर गाजा में रह रहे हम, और पहली एक और इंपॉर्टेंट चीज, Israel is not against complete Palestine, Israel आज की डेट में हमास से लड़ रहे हैं, तो हमास ने कुछ ऐसा किया होगा ना, हमास को हर कोई टेररिज्म ग्रुप या टेररिस्ट ग्रुप घोषित कर चुका है। Hamas is a declared टेररिस्ट ग्रुप, कोई भी बड़ा नेशन हमास को सपोर्ट तो नहीं कर रहा होगा अनलेस एंड अनटिल वो दूसरे के खिलाफ नहीं खड़ा है। अब जो कंट्रीज अमेरिका के अगेंस्ट है वो कहीं ना कहीं जो है वो हमास को सपोर्ट कर रही हैं, क्योंकि उन्हें अमेरिका के अगेंस्ट जाना है। सिर्फ उतनी सी चीज़ है। बाकी इस Video को मैं इसराइल और पैलेस्टीन को बहुत ही छोटे में आपको समझाने की कोशिश करूंगी, और उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ ये होगा ताकि आप समझ पाओ कि उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, बाकी सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड है। So thank you so much. एक बार आ, आ, कल की क्लास में, कल जो है ना वो आप ये वाला Video देख लीजिएगा, बिहार एसएससी इंटर लेवल 2023 जनरल साइंस के 50 क्वेश्चन करने वाले हैं। जीडी की क्लासेस आपकी मैथ्स और रीजनिंग की ऑलरेडी चलने लग रही हैं। टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो और थ्योरी की क्लासेस मेरी पर डे ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पे ये क्लास आपकी जो होती है हर दिन सात बजे, और पूरा सेगमेंट आप यहाँ पे रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। चलिए अभी के लिए guys thank you so much, bye bye, good night, take care and will be back with a video of Bihar SSC. RPF की भी डिटेलिंग मुझे आपको देनी है, क्योंकि आपका एक चीज और जाते जाते मैं बता दूं यहाँ पे कि आपका रेलवे का एग्जाम बिल्कुल 2018 के पैटर्न पे शुरू हो गई है। 2018 में ही अक्टूबर के महीने में आरपीएफ की वैकेंसी आएगी, ये स्टेटमेंट डिक्लेयर हो गई थी, और ये वही टाइम है 2023 का जब आपकी, और इलेक्शन से पहले का भी टाइम है, ये भी याद रख लीजिए, तब भी इलेक्शन से पहले का टाइम था, अब भी इलेक्शन से पहले का टाइम है। नवंबर के महीने में आरपीएफ की वैकेंसीज डिक्लेयर कर दी थी रेलवे बोर्ड ने, और वही पोजीशन अभी बन रही है। आरपीएफ की वैकेंसी लगभग 10 से बारह हजार के बीच में आएंगी और नवंबर के महीने में डिक्लेयर हो जाएंगी। तो यहाँ पे ये सेशन आपको आरपीएफ के लिए भी, अब हम मंडे से एक दो सेशन में आरपीएफ के करने वाली हूँ, वो भी आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए।